हर हर महादेव जय भोले नातना मश्कार दोस्तों आप सभी का श्रागत है धर्मग्यान के मारव में आज हम बात करेंगे कि घर में जब भगवान कवास होता है तो कौन से दस सुख संकेत हैं जो हमें मिलते हैं कहीं आपको तो नहीं मिल रहा हैं जरूर जान ले इस वीडियो के माध्यम से यदि आपको वह संकेत मिलता है तो आप समझ जाएं कि आपके घर में भगवान कवास हो चुका है और आपका दुख कटने वाला है तो वीडियो को अंद तक लाश्ट तक जरूर देखिएगा जिस कर लिजिएगा साथ ही बेल आइकन जरूर दबाईएगा जिससे की मेरे वीडियो के नए नोटिपिकेशन सबसे पहले आप लोगों तक पहुँचे कमेंट बॉक्स में जै मालक्षमी और जै विश्णोदेव जरूर लिखिएगा इनकी किर्पा पाने के लिए भगवान की पूजा पाठ और ब्रत सभी लोग करते हैं भगवान के आगे सुबा साम दीपक जलाने से लेकर भोग भी लगाते हैं ताकि भगवान की किर्पा उन पर बनी रहे और उन्हें जीवन में किसी भी तरह की समस्याओं का सामना करना ना पड़े या तो हम सभी जानते हैं कि वो हमें इस बात का संकीत भी देते हैं कई बार ऐसा होता है कि भगवान तो आपके घर में वास करते हैं लेकिन आपके कुछ गलतियों से लोट जाते हैं आपके कुछ करमों से वो लोट जाते हैं क्योंकि उस समय अक्सर लोग या गलती करते हैं वो कभी पूजा पाठ करते और फिर छोड़ देते हैं, फिर कुछ दिन बाद पूजा करते हैं, उसे छोड़ देते हैं, तो ये सब सही नहीं होता, इससे इस वर चले जाते हैं, या आपको कभी नहीं करना चाहिए, बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं, जिनके घर में इस वर तो वास करते हैं, लेकिन उन् कि इस्वर की पूज तो रोज करता हूं लेकिन तभी इस्वर मुझे क्यों नहीं देखते हैं और क्यों नहीं दिखते हैं तो आपके लिए आपकी इस्वर को रुष्ट कर देते हैं इसलिए आपको आज हम वह संकत इस विडियों में बताने जा रह lavender हैं, जिसे आप स्वयम जान पाएंगे कि इस वर आपके घर में आ चुके हैं, क्या है वो संकेत, जब आप सो रहे होते हैं, और ब्रह्म महुरत में उठ जाते हैं, हर रोज आपकी नेंद इसी समय खुल जाती है, साथ ही यदि ब्रह्म महुरत में ही कोई ऐसा सबना दिखाई देता है, जैसे कि मंदिर में आप उजा कर रहे हैं, मंत्रों का जब कर रहे हैं, तो ब्रह्म महुरत में देखे गए ऐसे सबने भी इस बात का संकेत देते हैं, कि इस वर आपकी घर में हैं, यदि आपको ब्रह्म महुरत में ही संख की आवाज सुनाई देती है, मंत्रों की आवाज सुनाई या कोई नाम जैसे कि कोई आपसे राम राम कह रहा है, ऐसी आवाज अगर आपको सुनाई देती है तो ये दूसरा संकेत होता है, जिसे ये पता चलता है कि भगवान आपके घर में आगये हैं जब ही आप सुबह सुबह नहाद होकर तयार होते हैं तब आपको एक अलग सी सुगंध आती है ये एक अजीब सी सुगंध होती है जो आपके घर में किसी को नहीं अतिक केवल आपको महसूस होती है ये ना तो किसी इत्र की सुगंध होती है ना ही अन्य किसी अगरवत्ती या अन्य किसी चीज की बस आपको ये अजीब सी महक आती है सुगंथ आपके मंदिर घर में से आती है अब ओ घर में जिस जगह होगा वहीं आपको ये महक आती है और जितना आप अपने घर के मंदिर के पास जाते हैं उतनी आपको महक जादा आती हैं, दोस्तों ये महक देवी देवताओं की होती है, जिससे आपको पता चलता है कि इसवर आपके घर में वास कर चुके हैं, अब जो नाकरात्मकुर्जा होती है, जब इनका घर में आगमन होता है, तो आपको घर की भीतर दुरगंद आने लगत होती है, लेकिन जब इसवर का वास होता है, तो सकरात्मकुर्जा का परवेश होता है, तो आपको सुगंध आने लगती है, अच्छी अच्छी सुगंधे आपको सूहनी को मिलती है, ये महक बहुत ही अच्छी होती है, प्यारी सी होती है, मीठी सी होती है, जो आपका मन कोई भी बिखती विख्चु आपके द्वार पर आ जाता है और यह आपके साथ हपते में 3-4 बार लगतार अगर ऐसा हो रहा है तो आपके पूजा करते समय में ही वधु आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि इसवार आपके घर में दस्ट दे रहे हैं, उनका आगमन हो रहा है, क्योंकि जो गाय होती हैं, वो भी माता का स्वरूप होती है, कुट्ता भी भैरो बाबा का परतिक माना जाता है, या फिर कोई याचक आता है, तो वो भी इस्वर के किसी न किसी रूप में आ रहा है, तो हमें कभी भी उन्हें भगाना नहीं चाहिए बल्कि उन्हें संतुष्ट करना चाहिए, अर्थात उन्हें भोजन करवाना चाहिए, उन्हें सम्मान देना चाहिए. पैसे या अन्याज चीज का दान करना अलग बात है, लेकिन सबसे बड़ा दान भोजन का पानी का माना जाता है अगर आपको रात में नींद के दवरान बार बार सपने आते हैं और सपनों में मंदिर भगवान की मुर्थियां या फोटो दिखाई देती हैं तो इसका मतलब है कि आप पर भगवान के किरपा बनी हुई है लेकर कुछ संसय आ जाता है सब कुछ ठीक होने के बाद भी कुछ ऐसा होता है कि हमें उस फैसले को लेने से मन रोकता है इसका मतलब यह माना जाता है कि आपके साथ किसी दैविय सक्ति का आसिरवाद है जिन लोगों पर भगवान के किरपा होती है वो अमीर हो या गरीब उन्हें हर जगा सम्मान मिलता है अगर किसी को कम मेहनत करने पर भी सफलता हांसिल होती है तो यह भगवान के ही किरपा की निसानी है भगवान उन्हें हर परिसानियों से बचा लेते हैं जिन लोगों से भगवान खुश रहते हैं, वो हर परस्तितियों में खुश रहते हैं, उनका जीमन में भले ही कितने दुख क्यों न हो, वे हमेशा खुश ही रहते हैं, उन्हें कभी भी किसी भी परेसानियों से डर नहीं लगता, वो हर परेसानी मुसीबत को असानी से पार कर लेते हैं उल्लू दिखना सुभ हिंदु धर में उल्लू को काफी अहम दर्जा दिया गया है उल्लू को माता लक्षमी का वाहन माना जाता है लिहाजा यदि आपको कहीं उल्लू दिखाई दे तो यह एक बेहद ही सुभ संकेत माना जाता है किसी जगा अचानक उल्लू दिख जाए तो समझ लिजिए कि जल्द ही आपके घर में पधारने वाली हैं. खान पान में आने लगता है बदला, मा लक्षमी जिस घर में भी आती हैं, उस घर में लोगों के खान-पान की आदते बदलने लगती हैं. कहा जाता है कि ऐसे घरों में लोगों को भूख कम लगती है, खास बात ए है कि ऐसे लोगों को कम खाना भी परियाप्त लगने लगता है, इसके अलावा ऐसे घरों के लोग नसा और मनसहार से भी दूरी बनाने लगते हैं, धन की देवी मालक्षमी को साप सफाई बहुत है, जिन घरों में साप सफाई होती है, माता लक्षमी उसी घर में वास करती है, इसके अलावा मालक्षमी को सफाई में इस्तमाल की जाने वाले जाडू भी बहुत पिरिये होती है, कहा जाता है कि सुबा के समय कही जाते हुए यदि आपको कोई घर के बाहर जाडू लगात शुबसंकित संक्य देटे हैं हिंदु धर्म में संक्य को एक अहम स्थान दिया गया है इतना यह लीन रेस कुरूर अवाज भी काफी अवासर पर होने वाली पूजा पाका यहीं संख lection दे तो यह एक शूबसंकित होता है माना जाता है कि सुबा उठने के बाद संक्य की अवाज सुनाई देना आपके घर में मा लक्षमी के आगमन का संकेत देता है यदि आपको लगतार तीन दिनों तक घर से निकलते समय नील कंठ पक्षी दिखाई दे तो समझ जाए कि भगवान ने आपकी सुन ली है आपकी जल नहीं कोई बड़ी मनुकामना पूरी होने वाली है नील कंठ पक्षी का दिखना महा देव की किरपा होने का इसारा देता है यदि आपके घर के सामने अक्सर सफेद गाए आने लगे या किसी दिन सफेद गाए आपके घर के सामने आकर अपने बच्छे को दूद पिलाए तो यह देवी देवताओं की आपपर किरपा होने का साफ इसारा है यह बताता है कि आपके पूजा प्राथना सफल हो रही है और आपके जीवन की सारी समस्याएं दूर होने वाली है, भगवान आपके सारे कश्ट और बुरे दिन खतम करने वाले हैं, यदि घर के मुख द्वार के आसपास चड़िया घोसला बना ले तो यह बहुत ही सुपसंक संकेत होता है, यह इस बात का प्रमार है कि आपकी पूजा सफल हो गई है, चड़िया और उनके बच्चों को गलती से भी ना सताएं, बलकि उनके लिए दाना पानी रखें, यदि पूजा करते समय आप इतने भावपुन हो जाएं कि आपकी आँखों से आसुन निकलने वाली है, इस तरह के संकेत यदि आपको मिलते हैं, तो आप भी समझ जाईए कि आपके सारे दुख अब मिटने वाले हैं, दोस्तों उमीद करते हूं कि यह जनकारी आप लोगों को पसंद आएगी, तो ऐसे ही जनकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक कर एक कर दो राख जैएन के लिए मिलत खुण कर दो प्यों चयारी आपके लोगों कर दो आपके लिए आपके हैं, जो अब य다- हॉँने करी आपके संदा गलाएगे हैं, अजय उनकारी के उनकारी नह भी जजए हैं.